हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो आज है 25 अप्रैल और आपका एग्जाम है सर 30 तारीख को पहला, यानी almost only 30 days are left. तो सर आज की वीडियो में हम बात करेंगे कॉस्ट अकाउंटिंग का। बहुत सारे स्टूडेंट का कहना था सर कि कॉस्ट अकाउंटिंग के ऊपर एक वीडियो लेके आओ कि कॉस्ट अकाउंटिंग की हम प्रिपरेशन कैसे करें, कॉस्ट अकाउंटिंग को हम स्टार्ट कैसे करें, कौन से चैप्टर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और कौन से चैप्टर हम छोड़ सकते हैं, ये सारी बातों को डिस्कशन करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले कॉस्ट अकाउंट को पढ़ने के लिए आपको सबसे पहला जो चैप्टर उठाना चाहिए, पहला चैप्टर करना पड़ेगा, दैट इज आपको कॉस्ट शीट करना पड़ेगा। लेकिन बुक में बच्चे ढूंढते हैं कि सर ये कॉस्ट शीट है कहाँ, तो ये आपको बुक में chapter number one general principle and theory के अंदर मिल जाएगा और बुक का नाम क्या है, महेश्वरी मित्तल। इसके बाद हम आगे आते हैं सर, दूसरे नंबर की अगर हम बात करें तो दूसरे नंबर पे जो आपको चैप्टर स्टार्ट करना चाहिए that is cost reconciliation. Sir cost reconciliation statement ये वही बच्चा स्टार्ट करे जिसका इलेवेंथ में एंड या फिर ट्वेल्थ में और अकाउंट्स जो है वो बेटर था। यानी मैं सिंपल सी बात करूं तो जिस बच्चे को अकाउंट से बहुत लगाव है तो दूसरे नंबर पे ये स्टार्ट करें। जो स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको अकाउंट्स में थोड़ा सा कंसेप्ट हिला हुआ है, थोड़ा बहुत मजा नहीं आता, तो इस चैप्टर को बिल्कुल भूल के भी नहीं उठाना। नंबर दो पे मैं क्लियर करता जाऊंगा। नंबर तीन पे जो आपको चैप्टर पिक करना है that is material account. Number चार पे जो आपको पिक करना है दैट इज आपको पिक करना है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। नंबर पांच पे जो आपको पिक करना है that is process account. Number छह पे जो पिक करना है that is machine hour rate, और ये ओवरहेड का पार्ट है। नंबर सेवन पे पिक करना है सर्विस कॉस्ट, ये अलग ही यूनिट है। नंबर आठ पे जो पिक करना है आपको ये करना है ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन। और नंबर नौ पे जो आपको पिक करना है दैट इज आपको पिक करना है लेबर। नंबर दस पे जो आपको पिक करना है दैट इज आपका एक इंटीग्रल और नॉन इंटीग्रल है आपका चैप्टर, उसको पिक करना है। दस चैप्टर है टोटल। इसके साथ साथ सर ऐसे बहुत सारे छुटपुट चैप्टर हैं जो कि आपके इसके अंदर है, जिसको मैं अलग से मेंशन कर देता हूं, जैसे जॉब बैच कॉस्टिंग, जैसे sir joint product by product, जैसे sir joint product by product, जैसे सर आपका आ जाता है हमारा इनपुट कॉस्टिंग। कुछ ये ऐसे चैप्टर्स हैं जो कि मतलब हर चैप्टर का थोड़ा थोड़ा पार्ट कनेक्टेड है, इसमें से भी कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सर अब किस चैप्टर को कैसे पिक करना है ये बातें तो बता दी आपने, अब किस चैप्टर में इसको कितने दिन देने हैं ये बातें भी कर लेते हैं। सर इसके अंदर आपको दो दिन देने हैं मैक्सिमम, इसके अंदर आपको दो दिन देने हैं मैक्सिमम, इसके अंदर आपको तीन दिन देने पड़ेंगे। सर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के अंदर आपको दो से तीन दिन लग जाएँगे। सर प्रोसेस अकाउंट में पाँच दिन लग जाएँगे। सर मशीन आवर रेट में दो से तीन दिन लग जाएँगे। सर सर्विस कॉस्ट में दो दिन लगेंगे। सर ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन में दो दिन लगेंगे। सर लेबर के अंदर दो दिन मान लो और इसके अंदर तीन दिन मान के चलो, और इन सभी को खत्म करने में पाँच दिन। सर एक बार दिन को गिन लें तो दो चार तीन सात तीन दस पांच पंद्रह तीन अठारह दो बीस दो बाईस और दो बाईस और दो चौबीस और तीन सत्ताईस और पांच बत्तीस, टोटल हमारे बत्तीस दिन के अंदर ये खत्म हो सकता है। बाकी का समय रिड्यूस करना आपके हाथ में है। सर देखो मैं सिंपल सी बात करूं ना, आपको अगर पास होना है, अच्छे नंबर लाना है तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा, अदरवाइज कोई दूसरा चारा नहीं है। और sol की मार्किंग स्कीम इस बार और ज्यादा स्ट्रिक्ट होने वाली है आप सभी के लिए। कॉलेज की मार्किंग स्कीम को और स्ट्रिक्ट करने वाले हैं, क्योंकि जो du की रेपुटेशन कहीं ना कहीं डाउन हुई है तो वो उसको सुधारने की पूरी की पूरी कोशिश कर रहे हैं। मेरा ये मानना है कि देखो जब तक आप नहीं पढ़ोगे तब तक आपके अच्छे नंबर नहीं आ सकते, और आपके पास सिर्फ यही ऑप्शन है, लास्ट टाइम है जब आप एकेडमिक स्टडी कर रहे होगे, इसके बाद आपको एकेडमिक के साथ कोई ना कोई प्रोफेशनल भी लेके चलना पड़ेगा। ध्यान से सुनना कैसे सर, आप अभी सेकेंड ईयर में हो, सिंपल सी बात है, सेकेंड ईयर में हो, सेकेंड ईयर पास होते ही आप आ जाओगे थर्ड ईयर में। थर्ड ईयर आपका लास्ट है, इसके बाद ग्रेजुएशन। आपको थर्ड ईयर के साथ साथ आपको या तो आप कैट एग्जाम की तैयारी में लग जाओगे, या फिर आप सीए एग्जाम की तैयारी में लग जाओगे, सीएफए एग्जाम की तैयारी में लग जाओगे, यानी आप अपने करियर से रिलेटेड कई सारे एग्जाम की प्रिपरेशन में लग जाते हो। जो स्टूडेंट ये सोचता है ना कि यार ग्रेजुएशन होगा, रिजल्ट आएगा, फिर सोचेंगे, तब तक आपकी उम्र 24 साल हो जाएगी और 24 साल के बाद आपके दिमाग के ऊपर इतना प्रेशर क्रिएट हो जाएगा कि आप सोच भी नहीं पाओगे। आपके लगेगा कि यार चल ठीक है भाई, अब हम अगर लड़का है तो कहीं भी नौकरी मिल जाए, कॉल सेंटर में नौकरी मिल जाए, डिलीवरी बॉय का कहीं पे काम मिल जाए, लड़की है तो कोई रिसेप्शनिस्ट का काम मिल जाए, यहीं तक रह जाता है। लेकिन यही लाइफ आपके सिमट की रह जाती है, ध्यान रखिएगा। जो मैं बोलूं कि अगर मैं अच्छे सक्सेस का रेशियो बताऊं तो टेन परसेंट है, और फेलियर का रेशियो 90 परसेंट है। मैं फेलियर का मतलब लाइफ में जो फेलियर है, लाइफ में फेलियर का मतलब जो एक अच्छे जॉब पे नहीं है, 90 परसेंट वो है जो सर्विस देते हैं 10 परसेंट लोगों को। तो सर 10 परसेंट कौन से लोग होते हैं जो कि अगले की तैयारी एक साल पहले कर देते हैं, अपने फ्यूचर्स की तैयारी पहले कर देते हैं, और वो तभी पॉसिबल हो पाता है जब वो पढ़ाई अच्छे से करे। तो मेरा सभी का, मेरा मानना है क्या सभी टीचर्स का यही मानना होता है, जितनों को आप देखोगे, जिसको मानते हो सुनोगे, तो भैया समय के साथ सारी चीजें करो, क्योंकि टाइम नेवर कम बैक, आपका कभी भी वापस नहीं आ सकता, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप सभी एक बार अपने पेरेंट्स को देखिए कि वो आपसे कितनी उम्मीद लगा के बैठे हैं और कितना सोचते हैं आपके बारे में कि भाई अब ये ग्रेजुएट होगा लड़का और एक कहीं अच्छी नौकरी लगेगी और नौकरी लगने के बाद हमारा सहारा बनेगा। तो जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं, एक बार ये बात जरूर सोचिएगा कि आपकी, आपसे बहुत लोगों को उम्मीदें हैं, लेकिन स्पेशली आपके पेरेंट्स से उम्मीदें हैं। आपका एक बार, सिर्फ एक बार आपका मन टूट जाए, आपका एक बार दिल टूट जाए, आप बिल्कुल डाउन फॉल हो जाते हो। सोचो अपने पेरेंट्स के बारे में, आपका पेरेंट्स कितनी उम्मीद होती है। आप ग्रेजुएशन के बाद ना आप कुछ नहीं भी कर पाओगे ना, तो पेरेंट्स ने कितने साल इंतजार किया, मैं बताऊं, आपके पेरेंट्स ने फर्स्ट क्लास से लेके पंद्रह साल तक इंतजार किया है आपका कि मेरा बच्चा एक दिन मेरा साथ देगा, और आप उसको भी आप उम्मीदों को तोड़ देते हो। तब भी पेरेंट्स को देखो, वो कहते हैं कोई बात नहीं बेटा, फिर आगे मेहनत कर, कुछ ना कुछ हो जाएगा। पेरेंट्स कभी भी हार नहीं मानते। और आप सभी इस एज में आ जाते हो और इस एज में आके आप कहीं ना कहीं ऐसे एक्टिविटी में लग जाते हो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, और एक साल का उन्होंने साथ दिया, एक साल में ब्रेकअप हो गया, आपने पढ़ाई लिखाई छोड़ दी, भाई छोड़ दिया, आप क्या करें, बर्बाद हो गए। पेरेंट्स को देखिए ना, पंद्रह साल की उम्मीद आपने तोड़ दी, फिर भी वो स्टैंड हो गया। तो क्या आप एक साल की जिसका भी ऐसा कुछ हुआ है तो वो क्या स्टैंड नहीं हो सकता? हो सकता है। आपको जो पढ़ाई करनी है वो अपने लिए पढ़ना है, अपने पेरेंट्स के लिए पढ़ना है, मेरा ये मानना है। बाकी देखो आपके हाथ में है कि आप अपने करियर को कैसे बनाना चाहते हो। अब रही बात कौन कौन से चैप्टर, सर यूट्यूब पे मैंने ये चैप्टर डाल दिया, ये चैप्टर डाल दिया, ये चैप्टर डाल दिया, ये चैप्टर डाल दिया, ये चैप्टर अब डलने वाला है, प्रोसेस से मैं बिल्कुल चल रहा हूं। तो जो बच्चे स्टार्टिंग से मेरे से यूट्यूब से जुड़े हैं, और मैं डैम श्योर मैं जानता हूं कि उन्होंने सब्सक्राइब भी कर रखा होगा इस चैनल को, जो बच्चे बिल्कुल स्टार्टिंग से जुड़े हुए हैं वो बच्चे को कोई जरूरत नहीं है कि कोई भी कोर्स ले, कोई जरूरत नहीं है कि कहीं जाए, बस उसके पास बुक्स और टेन्योर होना चाहिए, वो बच्चा बड़े आसान से पास हो जाएगा। प्रॉब्लम कहां है सर? प्रॉब्लम मैंने जो फेस किया है बच्चों का, सर बच्चा आज जागा है टुडे, सर मैं एग्जाम से तीस दिन पहले मैं क्या करूं, तीस दिन पहले मैं कैसे पढ़ूं, नहीं पढ़ूं, कैसे करूं, क्या करूं, समझ नहीं आ रहा।
वो बच्चा यूट्यूब पे सबसे पहले परेशान होगा। पहले वो कैसे आता है, क्योंकि चैनल पे हम किसी को प्रमोट तो नहीं कर रहे हैं, ऑर्गेनिक जो भी आते हैं सर्च मारता है bcom, एक वीडियो आया, दो वीडियो आया, एक वीडियो ये देखा, फिर दूसरा वीडियो ये देखा, इसको देख के परेशान। कहीं एक चैनल उसको मिल पाता है जिसके अंदर लगता है हाँ मेरी यहाँ तैयारी हो पाएगी, उसके अंदर भी कुछ चैप्टर्स हैं, कुछ नहीं है, कुछ क्लास मिसिंग है, कुछ है कुछ नहीं है, कुछ सीक्वेंस से नहीं पता चल पा रहा है यार क्या हो रहा है। वो ये समझने में 10 से 15 दिन लगा देगा और हाथ से उसका पूरा का पूरा मौका निकल जाता है। तो मेरा मानना है, देखिए आपके ओपिनियन है, हमारे पास जो क्लासेस है अगर मैं बात करूँ तो उन बच्चों को मैं सजेस्ट करूँगा, मैं ये नहीं कह रहा मेरे पास पढ़िए, आप ऑफलाइन में जाके पढ़ लीजिए, कहीं पे अदर टीचर से पढ़ लीजिए, बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, लेकिन आपको गाइडेंस की बहुत ज्यादा जरूरत है जो बच्चा अभी स्टार्ट कर रहे हैं। उसके अंदर अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले मेरे पास जो अवेलेबल है, एक तो लाइव क्लास चल रही है। लाइव क्लास में मैंने काफी सारे चैप्टर्स करा दिए हैं। उस चैप्टर को कराने के बाद कुछ एक पार्ट पेंडिंग रह गया है। अगर मैं आपको दिखाऊं सारे चैप्टर की लिस्ट, तो लाइव क्लास के अंदर मैंने सारे के सारे लगभग लगभग चैप्टर कंप्लीट कर दिया। मशीन आवर रेट खत्म हो गया, सर्विस यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं, ओवरहेड तक, ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन तक लगभग लगभग हम पहुँच चुके हैं लाइव क्लास के अंदर। मैं ये नहीं कहता जो बच्चे अभी 30 दिन पहले हैं उन बच्चों को मैं एक ही गाइडेंस करना चाहूँगा कि भाई लाइव क्लासेस हैं, लाइव क्लास को छोड़ दो, आपको सारे रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाएँगी। सर लाइव रिकॉर्डेड, और इसको कैसे पढ़ना है आपको, how to study, how to study, आपको कैसे पढ़ना है, सबसे मेन ये चीजें आपको बताई जाएगी। अभी अगर मैं अपने COURSE के अंदर दिखाऊं, कुछ बच्चे वीडियो को देखने जाएँ और प्लेलिस्ट को देखने जाएँ, तो बच्चे क्या करते हैं, वीडियो डाउनलोड कर लेते हैं। भाई बच्चे वीडियो डाउनलोड कर देते हैं, और मैं अगर अपने COURSE में भी दिखाऊं, सिंपल सी बात है, अगर मैं आपको COURSE के अंदर दिखाता हूं, मैं कॉस्ट का ही COURSE ले लेता हूं। अब वीडियो नंबर ऑफ कंटेंट में देखोगे तो अभी आपको पता चल जाएगा, भाई चल जाओ, आप देखेंगे 328 वीडियो है। अब 328 में तो बच्चा पागल हो जाता है COURSE के देखने के। 328 नहीं है, हमने दो दो पांच पांच मिनट की वीडियो को कट किया हुआ है। आपके COURSE को 30 दिन के हिसाब से पूरा का पूरा मॉडिफाइड करने की कोशिश की गई है। अगर कॉस्ट शीट के अंदर 10 क्लासेस है तो हमने कोशिश करी है कि 3 क्लासेस के अंदर बच्चों को पूरा चैप्टर समझ में आ जाए और बाकी का समय अपना सारा का सारा वो प्रैक्टिस पे लगाए। हमारी पूरी की पूरी कोशिश ये रही है। इसके अंदर आपको पहले से सारा प्री रिकॉर्डेड कैसे रहेगा, लाइव क्लास के अंदर आज भी मैंने पूरा अभी लाइव क्लास खत्म करके ही आपके लिए वीडियो बना रहा हूं ये कि कैसे करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, डाउट के नंबर स्पेशली, और डाउट के लिए आपका 10 से 6 का टाइम है, डाउट आप क्विकली सॉल्व करा सकते हो बहुत जल्दी। इसके लिए स्पेशली मैंने इस बार काम किया है, डाउट के लिए बहुत स्पेशली काम किया हुआ है।
तो सर ये चीजें हैं, आपको लाइव क्लास मिलता है, रिकॉर्डेड भी क्लास मिल जाता है, प्लस में आपको डाउट सेशन भी मिल जाता है। और जो फी की मैं बात करूं तो फी जस्ट एक 450 की आपकी फी है, आपके पूरे कोर्स की 450 की। उसके अंदर भी कुछ बच्चे बोलते हैं सर हम फाइनेंशियली वीक हैं, ये पूरे कोर्स की फीस है। कुछ बच्चे बोलते हैं फाइनेंशियली वीक हैं, तो वो उनसे कम्युनिकेट करें, डिस्क्रिप्शन में नंबर गिवन है, लिंक गिवन है, सब कुछ गिवन है। वो जितना बेहतर से बेहतर हो सकता है, जितना बेस्ट से बेस्ट हो सकता है, वो आपके लिए जरूर करेंगे। मैंने बोला हुआ है क्लियरली कि भाई जो ऐसे बच्चे हैं जिनको प्रॉब्लम है उनका जरूर प्रॉब्लम को रिजॉल्व करना होगा। तो ये क्लासेस हैं आपके जो कि 30 दिन, मैंने अभी 32 दिन बताया, कितने, मात्र 45 घंटे के अंदर आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा। और उसमें सर आप बुक भी कंप्लीट करोगे, उसके अंदर सर प्लस 10 ईयर भी कंप्लीट करोगे। बाकी यूट्यूब पे जो बच्चे शुरू से पढ़ रहे हैं उनको कोई कोर्स लेने की जरूरत नहीं है, उनको सारी चीजें स्टार्टिंग से समझ में आ रही है, वो उसी हिसाब से चलते रहे। जो बच्चे अभी ज्वाइन कर रहे हैं और उनको लगता है तो कोर्स ले सकते हैं, नहीं तो मैं यही कहूंगा कि आप आसपास जाके कहीं से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, नहीं तो रिजल्ट आपको पता पहले ही है कि क्या आने वाला है। तो होपफुली आपको मेरी बातें जो मैंने समझाया है वो समझ में आ गया होगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नेक्स्ट टॉपिक को चर्चा करके कि कौन से टॉपिक कितने मार्क्स के आएंगे और क्या करना चाहिए हमें, उसके हिसाब से हम सारे प्लानिंग के साथ मिलेंगे। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब भी करना है आपको, ताकि आपको आगे सारी के सारी नोटिफिकेशन अच्छे से मिलती रहे। Thank you so much.